नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Micky min में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इग्नू का कोर्स BLIS को कवर कर रहे थे, जिसमें हमने वन से लेकर टू टू नाइन तक पूरा कवर कर लिया है और ये हमारा BLIS 225 का lecture series 4 है। इससे पहले तीन और lecture डल चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन या डिस्क्रिप्शन से लिंक लेके वो देख लें और हमारा telegram channel ज्वाइन कर ले। lecture का जो भी PDF होता है वो सारा वहीं पे डल जाता है। और ये जो lecture है ये स्पेशल lecture हम लोग ले रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने जो कवर कर रखा था टू टू फाइव का और ये कम्युनिकेशन का आपका है, तो इसमें हम इस वाले में कवर करेंगे जो आपका अनसीन पैसेज है और कुछ ग्रामर ग्रामर के क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे। तो इस वीडियो में आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी, तो आशा करते हैं आपको अच्छा लगेगा वीडियोस। और आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि उन सभी को भी हेल्प हो सके। हम अपनी तरफ से पूरा एफर्ट लगा रहे हैं, आपसे थोड़ा सा एफर्ट चाहिए, प्लीज़ करके शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में। तो चलिए फिर आज का lecture शुरू करते हैं।
तो ये हमारा BLIS 225 का lecture series 4 है। इससे पहले तीन और lecture हमने डाल दिया है और ये lecture आप लोगों के बहुत सारे रिक्वेस्ट के ऊपर ये वाला lecture हम लोग लेके आए हैं। ये स्पेशल lecture आपका चल रहा है जिसमें हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि इस बार का जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्मेट में आएगा। तो जो टू टू फाइव है ये हमारा कम्युनिकेशन का, इंग्लिश कम्युनिकेशन का जो है, तो इसमें जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो अभी हमने फर्स्ट टाइम ये सारा हो रहा है MCQ format में जो आपका एग्ज़ाम, तो हमें टू टू फाइव का कोई आइडिया नहीं है कि किस तरीके से क्वेश्चन वो लोग फ्रेम करेंगे। पर मोस्ट प्रोबेबली जो हमें लगता है कि वो या तो अनसीन पैसेज के रूप में क्वेश्चन देंगे और उसके चार आंसर होगा, इसके बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं आने के, क्योंकि आपका जो जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखे जो थ्योरेटिकल था उसमें भी अनसीन पैसेज उसमें आया हुआ है, तो उसके हम क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और साथ में हम ग्रामेटिकल क्वेश्चन को भी देख सकते हैं, ग्रामर से क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि जो लास्ट ईयर का जो आपका या लास्ट टू लास्ट ईयर कोई सा भी आप पेपर उठा के देख लें तो उसमें भी इसी तरीके के क्वेश्चन आए थे। ज़्यादातर जो था वो सारे ग्रामर से क्वेश्चन आए थे, जैसे एक्टिव पैसिव वॉइस आ गया था और आपका ये टेंस वगैरह आ गया था, प्रीपोजिशन, ये सारी चीज़ें आ सकता है। तो इसीलिए हम बेसिकली आप लोगों का इसी पर ज़्यादातर फोकस करवा रहे हैं। और तो चलिए फिर आज का lecture शुरू करते हैं। और आज के lecture में हम लोग आपके लिए अनसीन पैसेज लेके आए हैं कुछ, दो अनसीन पैसेज हैं, बहुत छोटे हैं, डेफिनेटली उस उतने लेवल उतने छोटे लेवल के अनसीन पैसेज आपको देखने को नहीं मिलेंगे, बट एक तरह से आपको आपको प्रैक्टिस करवा रहे हैं कि क्योंकि अनसीन पैसेज वैसे भी सेम नहीं आते हैं, तो आप लोगों को एटलीस्ट प्रैक्टिस रहेगा कि कैसे उन आते हैं क्वेश्चन, कैसे आप लोगों को सॉल्व करना है, कैसे रीड करना है। तो आप लोगों का बस यही आप लोगों का कंसेप्ट क्लियरिफिकेशन हमारा मेन मोटो है। तो और उसके बाद इस आ, हम करवाएंगे आप लोगों का preposition से क्वेश्चन है आपका थर्टी प्लस में है क्वेश्चन। तो आप लोगों को जब PDF मिलेगा तो आप लोग प्रैक्टिस सेट ज़रूर लगाइएगा, और हम लोग अभी यहाँ पे आप लोगों का पूरा डिटेल में डिस्कशन कर लेंगे। आपका preposition का जो जो भी मतलब चीज़ें हैं वो मुझे नहीं, नहीं लगता आज के इस lecture के बाद आप लोगों को मतलब क्लैरिफिकेशन नहीं हुआ तो फिर हो जाएगा आप लोगों का सारा चीज़। आप एक बार प्रैक्टिस करते रहें, अभी टू टू फाइव में टाइम है जब तक। और कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture टू टू फाइव का। तो पहला क्वेश्चन जो है इसमें देखिए यहाँ पे इंग्लिश preposition MCQ होगा, जिसमें प्रैक्टिस मतलब सेट यहाँ पे आप लोगों को दे रहे हैं हम लोग। तो पहला क्वेश्चन है Nafisa is afraid dash spider. तो नफीसा जो है वो अफ्रेड, अफ्रेड मतलब डरना, तो वो डरी किस चीज़ से है? स्पाइडर से। तो यहाँ पे preposition में ऑप्शन में आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जिसमें से आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है डी, मतलब of. Nafisa is afraid of spider. तो आपका जो preposition होता है वो यही सारा होता है, of, about, in, at, on, from, between, ये सारे आपका preposition होता है। तो ये क्या बताता है preposition? प्लेस, एक प्लेस बताता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आप लोगों को समझा दूं तो जैसे कि अगर आप लोग एक बेड के ऊपर बैठे हैं, बेड पे बैठे हैं, तो वो होगा I am sitting on the on the bed, ठीक है। आप इन द बेड नहीं बोल सकते, क्योंकि जब आप इन द बेड बोलेंगे तो आप बेड के अंदर होंगे, तो बेड के कोई अंदर नहीं बैठता, हमेशा ही बेड के ऊपर बैठता है। तो उस उस केस में हम बोलेंगे ऑन द बेड. और जैसे कि आप आपके रूम में जो फ़ैन है, जो अभी आप लोग पढ़ रहे होंगे उस रूम में आपका फ़ैन है, तो वो होगा the fan is hanging above the above my head, मतलब आपके सर के ऊपर वो हैंग कर रहा है। तो ये सब preposition होता है जो कि एक प्लेस बताता है। जैसे कि मान लीजिए आप आप अपने रूम के कॉर्नर में खड़े हैं, तो आप क्या बता, वहाँ पे प्लेस ऑफ preposition क्या होगा? I am he is standing at the corner of the room. तो वो एग्जैक्ट पोजीशन बताता है कि कौन सा रूम में भी कहाँ पे।
तो मान लीजिए अगर इन लगा देते तो आप अंदर हैं बट उसमें एग्जैक्ट पोजीशन आपका नहीं पता चलता कि आप कहाँ पे हैं, पर जब एट लग जाता है तो एग्जैक्ट पोजीशन आपको बता देता है कि आप कहाँ पे हैं, कि at the corner of the room या फिर at the middle of the room. तो ये सारी बातें आप लोगों को इस वीडियो में और प्रीपोजिशन आपको आई होप कि क्लैरिफिकेशन हो रहा होगा। और फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो है वो है डी ऑफ स्पाइडर, स्पाइडर से। सेकंड क्वेश्चन है I am worried dash the exam. जैसे कि आप लोगों के एग्ज़ाम आने वाले हैं, कल आपका पहला एग्ज़ाम है, उसके लिए आप लोगों को ऑल द बेस्ट और बहुत अच्छे से आप लोग एग्ज़ाम करके आइएगा और आके आप लोग फीडबैक ज़रूर देना आप लोग कि कैसा आप लोग का पेपर गया। और जो भी कोई डाउट्स हो तो प्लीज़ करके कोऑपरेट करें और फिर आगे वाले जो भी है उसके लिए प्रिपरेशन आप करते रहें और अच्छे से पास हो जाएं, यही हम लोगों की कामना है। तो सेकंड क्वेश्चन का है हमारा, सेकंड क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बी अबाउट द एग्ज़ाम। तो ये देखिए, जैसे मान लीजिए आप एलिमिनेशन मेथड भी इस्तेमाल करते हैं अगर आप लोगों को बेसिक मतलब चीज़ें नहीं आती हैं, तो जैसे कि मान लीजिए जैसे आई एम वरिड, अब इसमें हर चीज़ को आप एक बार फिट करके देखें, जैसे कि मान लीजिए इन लगाते हैं तो क्या होगा, I am worried in the exam. तो इन द एग्ज़ाम क्या होगा, मतलब आप एग्ज़ाम के बीच में वरिड हो रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं होता है, तो ये नहीं होगा। अब आप दूसरा लगा लीजिए, जैसे कि I am worried about the exam, तो ये हो सकता है जैसे कि एग्ज़ाम को लेकर के कोई वरिड हो, वरिड हो सकता है, तो ये हो, हो गया अबाउट द एग्ज़ाम। अब तीसरा है जैसे कि I am worried on the exam, on the exam मतलब एग्ज़ाम के ऊपर वरिड, वरिड हैं आप, तो ये भी नहीं होगा। आ, मतलब एक कॉमन सेंस भी होना चाहिए सेंटेंस का। ऑफ द एग्ज़ाम ये भी नहीं होगा, अबाउट द एग्ज़ाम होता है। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन था। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड क्वेश्चन है he look looks upset, I think he look he took the criticism. यहाँ पे है कि वो उदास है क्योंकि उसने क्रिटिसिज्म को कैसे लिया है। इसमें ऑप्शन है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जिसमें से थर्ड का जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है ए टू हार्ट, मतलब वो उदास है क्योंकि उसने क्रिटिसिज्म को बहुत ही दिल से ले लिया। He took the criticism to hearts, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड था। क्वेश्चन फोर्थ है हमारा, फोर्थ क्या है, I am envious dash them. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है फोर्थ का वो है A, I am envious of them, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, फिफ्थ क्वेश्चन है ही कॉन्फिडेंट डैश मी। तो ही कॉन्फिडेंट डैश मी मतलब उसने ही मतलब मतलब कोई है व्यक्ति जिसने कॉन्फिडेंट किया मुझे। तो इसमें कौन सा आएगा फिफ्थ का? तो फिफ्थ का करेक्ट ऑप्शन है B, he confident in me, उसने मेरे अंदर कॉन्फिडेंट डाला या उसके वजह से मैं कॉन्फिडेंट हुआ, ऐसा मतलब हो सकता है। तो दो तीन दो तीन सेंटेंस आप रिलेटिव बना के उसको भी आप प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं। तो हाँ, एक आप लोग को होमवर्क है ये, आ, थोड़ा मतलब वोकैब्स भी आप लोगों का स्ट्रांग होना चाहिए। तो जैसे कि एनवीएस, तो एनवीएस का क्या मीनिंग होता है प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और जो भी बच्चे बताते हैं, एक एक लड़की है वो कंटिन्यूअसली मतलब जो भी हम क्वेश्चन पूछते हैं वो हर एक क्वेश्चन का आंसर देती हैं। तो उनके लिए मतलब बहुत हमें अच्छा लगता है कि एटलीस्ट वो एक पर्टिकुलर बच्चा है जो कि हमें रिप्लाई देता है, बाकी सब तो ऐसे ही लग रहा मतलब ऐसे ही बस देख रहे हैं पैसिव होके। तो प्लीज़ होके पैसिव होके मत देखें, एक्टिव बने और रिप्लाई करें, इससे आपकी भला होगा। हमारा क्या है, हम तो क्वेश्चन भी करा दें, ऐसे ही बोल के निकल जाए, इससे कोई फ़ायदा नहीं होना जब तक आप लोग खुद इनिशिएटिव नहीं लेंगे तो। और काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं, कमेंट करते हैं कि सर आपका जो लेक्चर है उसको देख के हम कितने मार्क्स पा सकते हैं। तो ये क्या हो या ये किस टाइप का क्वेश्चन हुआ, हमें समझ में नहीं आता, क्योंकि हम पढ़ाना हमारा फ़र्ज़ है और पढ़ना आपका है, तो डिपेंड किस पे करेगा। हमारा तो सिर्फ कुछ परसेंटेज आप आपको देना है, आपको मतलब एक आईना दिखाना है, उस आईने में आपको तस्वीर खुद ही बनानी है। तो इसी तरीके से ये लाइफ का जो एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम में आपको ही वहाँ पे जाके अपना दिमाग यूज़ करना है। मान लीजिए आपको मैंने एन नंबर ऑफ़ क्वेश्चन दे दिए, जो कि मान लो कि एग्ज़ाम का ही क्वेश्चन है, और आपने उस चीज़ को सही से पढ़ा नहीं, उस चीज़ को मतलब एनग्रोज नहीं किया, और एग्ज़ाम में जाके आपने आपने उस चीज़ वहाँ पे भूल गए, तो फिर उसमें किसकी गलती होगी। तो इसीलिए ऐसे क्वेश्चन ना पूछे, बहुत बचकाना लगता है। आप मेच्योर हो गए हैं, मेच्योर की तरफ बिहेव करें। तो एन वी एस का प्लीज़ करके आप लोग रिप्लाई करें। और इसका हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो था वो था बी इन मी। आगे चलते हैं क्वेश्चन सिक्स्थ पे। सिक्स्थ है they decided the grey grey sofa. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है सिक्स का वो है B, they decided on the on the grey sofa. ठीक है, तो सिक्स क्वेश्चन था। सेवेंथ पे है she suffer dash a heart disease. वह क्या किस चीज़ से सफ़र कर रही है? हार्ट डिजीज़ से। सफ़र मतलब वो बीमार है, मतलब उस चीज़ से ग्रसित है। तो हमारा जो सेवेंथ क्वेश्चन है उसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो है C, from a heart disease. वह हार्ट डिजीज़ से ग्रसित है। तो एट्थ क्वेश्चन है हमारा The teacher set some work, the teacher set some work dash the end of the semester lesson. तो टीचर ने है कुछ होमवर्क को सेट करके दिया लेसन के अंत में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो होगा एट का, वो हमारा होगा option D at, at the end of the lesson. जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एट ऑन ये सारी चीज़ें क्लैरिफाई कर दिया था कि एट जो होता है मतलब स्पेसिफिकेशन होता है, बहुत ज़्यादा क्लैरिफाई करके बताता है कहाँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे एट द एंड मतलब आखिरी में उन्होंने कुछ होमवर्क सेट करके दिया। तो ये हुआ हमारा एट्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, I am good dash tennis. I am good dash tennis में क्या आएगा? नाइन्थ का जो करेक्ट ऑप्शन जो है वो है सी, एट टेनिस। तो मैं टेनिस में अच्छा हूँ या अच्छी हूँ, तो यहाँ पे ये हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ पे। टेंथ क्वेश्चन है we arrived dash the station on hour later. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है टेंथ का वो है C, at the station on hour later. हम लोग स्टेशन पे आ, पहले ही पहुंच गए, एक घंटे पहले ही पहुंच गए। तो ये हमारा टेंथ क्वेश्चन था। अब देख लीजिए ये सारी चीज़ें डिस्कस इसलिए हम लोग कर रहे हैं मतलब ताकि आ, कम क्वेश्चन में ही आप लोगों का जो कंसेप्ट है वो वो क्लियर हो जाए। एक बार आपका जो कंसेप्ट क्लियर हो गया तो फिर आप आपको कैसे भी क्वेश्चन मिल जाए आप कर लेंगे। पर हज़ारों क्वेश्चन हम हम आपको दे दें पर आपका कंसेप्ट क्लियर मतलब क्लियर ना करें तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है इतने सारे क्वेश्चन करने का। तो इसीलिए प्लीज़ करके थोड़ा आ, मतलब चीज़ों को समझें और सही से करें। तो इलेवेंथ क्वेश्चन है he is interested dash history. तो वह इंटरेस्टेड है हिस्ट्री में। तो यहाँ पे जो ब्लैंक है इलेवेंथ का उसका करेक्ट ऑप्शन है C, he is interested in history. अब इन हिस्ट्री है मतलब हिस्ट्री में, ऑन हिस्ट्री नहीं आता, हिस्ट्री के ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता, हिस्ट्री में इंटरेस्ट दिखाता है। तो जो भी सब्जेक्ट होते हैं उनमें हमेशा ही ऐसा ही आएगा। जैसे कि अगर यहाँ पे केमिस्ट्री होता, बायो होता, कोई भी सब्जेक्ट होता तो वहाँ पे होता ही इज़ या she is interested in biology, psychology, chemistry, geography, तो सब में इन आएगा। ठीक है, तो देखिए आपका एक से कितने सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होते जा रहे हैं। आगे चलते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा, please do not interfere dash my personal affair. ठीक है, तो हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन जो है उसका करेक्ट ऑप्शन है B, please do not interfere in my personal affair. इसका मतलब क्वेश्चन का मतलब हुआ कि प्लीज़ करके हमारे जो पर्सनल जो काम होते हैं या जो हमारे पर्सनल मैटर होते हैं उसमें आप लोग इंटरफेयर ना करें, दखल अंदाजी ना दें, तो इसमें इन आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। थर्टीन क्वेश्चन है, green pepper is very rich, green pepper is very rich, it's not paper it's pepper, green pepper is very rich dash vitamin C, ठीक है। तो थर्टींथ क्वेश्चन जो है उसका हमारा करेक्ट ऑप्शन है डी, ग्रीन पेपर जो होता है वो रिच होता है विटामिन सी से, इन विटामिन सी, तो ठीक है, इसमें भी इन आएगा। आगे फोर्टीन्थ क्वेश्चन है हमारा, he was embarrassed because everybody was laughing dash him, ठीक है। तो इसका आ, आ, इसका मतलब यह है कि वह आ, जो वह एम्बेरस फील किया क्योंकि सारे लोग आ, हंस रहे थे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा फोर्टीन का वो है सी, एट हिम, उसके ऊपर लोग हंस रहे थे, यहाँ पे एट हिम, ठीक है। उसके तो एम्बेरस उसने क्यों फील किया, क्योंकि उसके ऊपर सारे लोग हंस रहे थे। फिफ्टींथ क्वेश्चन है हमारा, she cares the dash the environment. तो फिफ्टींथ का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है D, she cares about the environment. वह एनवायरनमेंट के को लेकर या एनवायरनमेंट से बहुत ज़्यादा केयर करती है। तो यहाँ पे सिक्सटींथ क्वेश्चन पे आते हैं हम। सिक्सटींथ क्वेश्चन है हमारा, it was kind dash you you to help, it was kind dash you to help. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा सिक्सटीन का वो है A, of, of you to help, ठीक है। इन ऐसे क्वेश्चन में आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें कि कहाँ पे क्या आएगा। तो सिक्सटीन का ए है correct answer, of you help. Seventeenth question है, unfortunately we had to cancel it owing dash the bad weather. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है सेवनटीन्थ का B, unfortunately we had to cancel it's owing, इसका करेक्ट ऑप्शन जो है सेवनटीन का B, owing to the to the bad weather, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन्थ पे। एटीन्थ क्वेश्चन है, what did you make dash the lecture. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो आता है उसका है D, what did you make of the lecture, ठीक है। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा नाइनटीन्थ पे। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, he was accused dash theft. तो एटी नाइनटीन्थ क्वेश्चन है हमारा, इसका करेक्ट आंसर है D, he was accused of theft.
तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटीथ पे। ट्वेंटीथ क्वेश्चन है as dash me I will be happy to lend a hand. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा ट्वेंटीथ का वो होगा B for as for me, as for me I will be happy. मेरे अकॉर्डिंग देखा जाए तो या फिर मैं देखूँ तो आ, मैं बहुत हैप्पी हूँ to lend lend a hand, ठीक है। तो ट्वेंटीथ क्वेश्चन हमारा हो गया। आगे चलते लैंड अ हैंड हो मतलब होता है, मान लीजिए आप किसी का हेल्प कर दिए तो उसका मतलब हुआ लैंड अ हैंड, मतलब अपना हाथ नहीं दे दिया आपने, आपने उसकी हेल्प की है, जैसे हाथ बढ़ाना, तो वही होता है लैंड अ हैंड। तो ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है it differ dash their last suggestion. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा ट्वेंटी फर्स्ट का वो होगा D, it's differ from their last suggestion. तो ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन है हमारा I am I am dash favour the idea I think it will work well. तो ट्वेंटी सेकेंड का जो करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो है C, I am of favour the idea, मतलब मैं इस आइडिया को फेवर करता हूँ या करती हूँ। I think it will it will work well, मुझे लगता है कि ये काम करेगा अच्छे से। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है हमारा what is the cause dash the problem. तो ट्वेंटी थर्ड का जो करेक्ट ऑप्शन जो है वो है A, what is the cause of the problem, जो प्रॉब्लम है उसका मेन कॉज क्या है। तो आगे चलते हैं ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे। ये है I would like to thank you dash behalf of all of us. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो होगा ट्वेंटी फोर्थ का A, on behalf of all of us. मैं thank you बोलना चाहता हूँ ऑन बिहाफ ऑफ मतलब हम सब की तरफ से। तो twenty nine twenty fifth question है he is jealous dash her success. तो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो है B, he is jealous of her success. तो मतलब वो इसके या फिर वह मेरी सक्सेस से जलती है या जलता है, जलती है क्योंकि ही है यहाँ पे, अगर शी होता तो जलती है यहाँ पे होता।
आगे चलते हैं ट्वेंटी सेवन सिक्स क्वेश्चन पे। ट्वेंटी सिक्स है, everything is dash control, there is no need to worry. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर जो होगा ये है B, everything is under control, there is no need to worry. सब सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल में हैं, अंडर मतलब कंट्रोल में बिल्कुल, तो इसके लिए वरी ना करें। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन है, he is married dash Maria. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा ट्वेंटी सेवेंथ का वो होगा बी, टू मारिया। ठीक है, he is married to Maria, उसने मारिया से शादी कर ली। ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है, he does not care dash losing his job. तो ट्वेंटी एट्थ का करेक्ट ऑप्शन है A, he does not care, he does not care about losing his job. उसको uh, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर उसका जॉब भी छूट जाए तो। तो अबाउट आएगा इसमें। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, I never listen dash the radio. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा A, to the radio. I never listen to the radio, मैंने रेडियो को कभी नहीं सुना। थर्टीथ क्वेश्चन है हमारा, do not take any notice dash him. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा C, do not take any notice of him. तो ये हमारा थर्टीथ क्वेश्चन था और इसी के साथ हमारा ये प्रिपोजिशन समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आज का लेक्चर आपको कैसा लगा ये भी बताएं और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि बाकी जो स्टूडेंट है उनकी भी हेल्प हो जाए। और इसी के साथ साथ आप लोगों का ग्रामर जो है वो पोर्शन स्ट्रांग होता जाएगा, क्योंकि ऑल्दो आपके लाइफ में जो इंग्लिश है वो हमेशा ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो इंग्लिश से कभी दूर ना भागें, क्योंकि ये जो लैंग्वेज है ये आपको हेल्प करेगा आगे जाके भी। तो प्लीज़ करके अगर जिनको नहीं आता वो कोशिश करें कि इस चीज़ को सीख लें जितना जल्दी हो सके, क्योंकि आगे की जो आपकी जर्नी होगी उसमें भी आपको ये फेस करना ही पड़ेगा। तो आ, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।